अस्सलाम उलेकुम, आज हम मुंबई के फेमस स्ट्रीट फूर्ट चने बनाते हैं, जिसे लोग बहुत शौक से खाते हैं, तो आज हम इसे शौक से बनाएंगे हमने यहाँ पर काले चने ले लिये हैं, जिनने हमने 8 घंटे पहले बिगाया था, और बाद में प्रेशर कुकर में 8 से 10 मिनिट के लिए इन्हें बॉयल कर लिया है, हमने आधा कप चने यूज किये हैं, हम इसमें एक छोटी साइस का आलू डाल देंगे, रफली कट करके आलू एक छोटी प्यास डाल देंगे, हम इसमें बारिक चॉप करके, एक हरी मिर्ची इसे भी हमने बिल्कुल बारिक कट किया है, आप जितना तीखा खाते हैं उतनी डालें, बारिक कट गया हुआ तमाटर, तमाटरों के हमने बीज निकाल लिये हैं, और इसे बारिक कट कर लिया करके, हमने आपर एक टेबल स्पून कच्चे आम को लेकर बारिक सा कट किया है, इस तरह से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आपके पास अगर यह अविलेबल हैं तो आप जरूर डालें, हम इसमें एक चुटकी काला नमक डाल देंगे, हाफ टी स्पून चाट मसाला यह मिरैकल मसाला है, जिसे हमने घर पर बनाया है, इसमें धनिया, जीरा, सौफ, सुखी लाल मिर्च, काली मिर्च और काला नमक है, यह बहुत सारी चाट आइटम्स में काम आता है, तो इसे आप जरूर घर पर बना कर रखें, साथ में हम इसमें दो टी स्पून नीम बुका सौटे करेंगे, जान रखना है कि फ्लेम को लो नहीं करना है, वरना टमाटर और प्यास का पानी भी छूट सकता है, बस हाई फ्लेम पर दो मिनिट इसे सौटे करके हम गर्मा गरम सर्व करेंगे करेंगे तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर बाबाए अला हाफिज